समाजशास्त्र BA 6th Sem Paper 2। मानव संसाधन विकास मंत्रालय के अंतर्गत नारी और बाल विकास हेतु अलग विभाग कब बनाया गया? उन्नीस सौ चौरासी में बनाया गया। भारत में पुरुष एवं नारी को सम्मान वेतन संबंधी सम्मान पारिश्रमिक अधिनियम कब पारित किया गया था? उन्नीस सौ छिहत्तर में। बी ऑप्शन यहाँ पर सही दिख रहा है। निम्न में से कौन सी घटनाएँ घरेलू हिंसा के अंतर्गत नहीं आती है? डाकुओं द्वारा परिवार में महिलाओं की हत्या। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सी घटनाएँ महिला उत्पीड़न के अंतर्गत आती है? पत्नी का यौन उत्पीड़न। बी ऑप्शन यहाँ पर सही है। निम्नलिखित में से किस कारण को घरेलू हिंसा के कारणों में शामिल नहीं किया जाना चाहिए? आर्थिक तंगी। निम्नलिखित में से कौन सा कारण महिलाओं की निम्न स्थिति के लिए उत्तरदायी है? बाल विवाह। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी परिस्थिति महिला उत्पीड़न के लिए उत्तरदायी है? ब्राह्मणवाद। घरेलू हिंसा अधिनियम कब पारित हुआ था? उन्नीस सौ निन्यानवे में। अंतर्राष्ट्रीय महिला दशक कब बनाया था? उन्नीस सौ पचहत्तर से उन्नीस सौ पचासी तक। घरेलू हिंसा में निम्न में से कौन से शामिल नहीं है? उपयुक्त में से सभी। संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा निम्नलिखित में से किस वर्ष महिला सशक्तिकरण घोषित किया गया था? दो हज़ार एक को। निम्नांकित में से कौन सा व्यवहार घरेलू हिंसा का उदाहरण है? पति द्वारा पत्नी को दहेज व्यापार हेतु विवश करना। भारत में स्त्रियों और पुरुषों के समान परिवार की संपत्ति का अधिकार देने का सामाजिक विधान किस वर्ष पारित हुआ? उन्नीस सौ छप्पन में। भारतीय समाज के संदर्भ में कौन सी एक दशा घरेलू हिंसा का कारण है? पितासत्तात्मक व्यवस्था। निम्नांकित में से कौन सी दशा घरेलू हिंसा से संबंधित नहीं है? पंचायत द्वारा किसी परिवार की स्त्री को दी जाने वाली शारीरिक प्रताड़ना। डी ऑप्शन यहाँ पर सही है। घरेलू हिंसा का संबंध निम्नलिखित में से किस एक दशा से है? पारिवारिक तनाव। निम्न में से कौन घरेलू हिंसा का प्रमुख स्वरूप है? उपयुक्त में से सभी। सामान्य रूप से परिवार के किसी भी सदस्य द्वारा यदि हिंसा की जाती है तो उसे हम क्या कहते हैं? पारिवारिक हिंसा कहते हैं। कोई भी ऐसा कार्य जो जानबूझकर धमकाकर या बलपूर्वक किया जा गया हो, जिसके फलस्वरूप व्यक्ति को आघात पहुंचा हो अथवा उसके सम्मान को ठेस लगी हो, तो हम हिंसा कहते हैं। यह परिभाषा मेगार्थी ने दिया था। डी ऑप्शन यहाँ पर सही है। निम्नलिखित में से एक मेल नहीं खाता है। महिला घरेलू हिंसा अधिनियम उन्नीस सौ नब्बे।
घरेलू हिंसा अधिनियम 2005 कितने अध्याय और धाराएँ हैं? अध्याय पाँच, धारा सैंतीस। घरेलू हिंसा अधिनियम 2005 की कौन सी धारा अन्य मुकदमों और कानूनी कार्यवाही में राहत संबंधी है? घरेलू हिंसा अधिनियम 2005 की धारा 26। हिंदू विवाह अधिनियम कब पारित हुआ? 1955 में। हिंदू विवाह अधिनियम किस राज्य को छोड़कर संपूर्ण भारत में लागू है? जम्मू और कश्मीर को। विशेष विवाह अधिनियम किस सन में पारित हुआ था? उन्नीस सौ चौवन में। घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम 2005 के तहत सेवा प्रदाता की नियुक्ति की जाती है धारा 10 के तहत। किस अधिनियम द्वारा स्त्री पुरुष दोनों को तलाक का अधिकार प्राप्त हुआ है? हिंदू विवाह अधिनियम 1955 के तहत। वैवाहिक संबंधों में कानूनी रूप से टूट जाने को क्या कहते हैं? विलोपन कहते हैं। पति या पत्नी द्वारा किसी एक पक्ष को बिना तलाक दिए त्याग देने को क्या कहते हैं? परित्याग कहते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा तलाक का कारण है? क्रूरता, यौन, यौनिक दोष, बच्चा न होना। डी ऑप्शन सभी है। निम्न में से तलाक के पक्ष में तर्क है। क्रूरता और घरेलू हिंसा का अंत। ए ऑप्शन यहाँ पर सही है। मुसलमानों में प्रचलित मौखिक तलाक का वह प्रकार जिसमें पत्नी के तुहर यानी मासिक धर्म के समय एक बार तलाक की घोषणा की जाती है और इद्दत के समय स्त्री का सहवास नहीं होता, यह क्या कहलाता है? तलाक ए हसन कहलाता है। मुस्लिम मौखिक तलाक का प्रकार वह प्रकार जिसमें तीन तुहरों के समय तलाक की घोषणा की जाती है, तलाक ए हसन। मुस्लिम तलाक का वह प्रकार जिसमें एक शपथ के आधार पर चार माह तक मैथुन न करने से पत्नी पति के संबंधों में विच्छेद हो जाता है, उसे हम क्या कहते हैं? इल्ला कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब मुस्लिम पत्नी पत्नी पति पत्नी दोनों ही सही मस्तिष्क के और बालिग हो तो पत्नी की इच्छा पर एक दूसरे की सहमति से विवाह विच्छेद किया जा सकता है। इस तलाक को खुला कहते हैं। वह मुस्लिम तलाक जो पति पत्नी के पारस्परिक सहमति से होता है उसे हम मुबारत कहते हैं। किस मुस्लिम तलाक में पति द्वारा दिए गए अधिकार पर पत्नी तलाक की घोषणा कर सकती है? तलाक तहवीज के अलावा। व्यवहारिक रूप से निम्न में से कौन से विवाह विच्छेद का शिकार होता है? युवा स्त्रियाँ। कुछ विशेष दशाओं में विवाह विच्छेद की मान्यता किस समाज में दी जाती है? इन सभी में। भारतीय समाज में विवाह विच्छेद की स्वीकृति किस सिद्धांत पर आधारित है? सामाजिक समानता पर आधारित है। विवाह विच्छेद के फलस्वरूप निम्नलिखित में से कौन सी समस्या उत्पन्न होती है? बच्चों की अवहेलना।
हिंदू विवाह अधिनियम में वर्णित विवाह विच्छेद संबंधी प्रावधान निम्नलिखित में से किस एक समुदाय पर लागू नहीं होते हैं? अनुसूचित जनजातियाँ। जिस व्यवस्था के अंतर्गत पति पत्नी के संबंध एक निर्धारित अवधि के लिए समाप्त हो जाते हैं उसे हम न्यायिक पृथक्करण कहते हैं। डी ऑप्शन यहाँ पर सही है। जो स्त्री पुरुष विशेष विवाह अधिनियम उन्नीस सौ चौवन के अंतर्गत विवाह करते हैं उन्हें हम उन्हें यह अधिकार पति पत्नी पारस्परिक सहमति से विवाह विच्छेद का समझौता कर सकते हैं। ए ऑप्शन यहाँ पर सही है। भारत में पहला तलाक अधिनियम कब पारित हुआ था? अठारह सौ उनहत्तर में। विश्व के किस क्षेत्र देश में सर्वाधिक तलाक होते हैं? स्वीडन में होते हैं। निम्न में से किसमें विवाह विच्छेद के अधिकार एक तरफा और ऐसे समस्त अधिकार पुरुष के हाथों में ही केंद्रित है? मुसलमानों में। किसके अनुसार विवाह विच्छेद के वास्तविक कारण वे तनाव की उत्तेजनाएं हैं जिनमें स्त्री और पुरुष को वैवाहिक बंधों में बनाए रखना कठिन होता है? इलियट तथा मैरिल। विवाह विच्छेद के लिए दिया गया आवेदन यदि न्यायालय से कितने वर्ष तक वापस न लौटाए जाने पर आवेदक के विवाह विच्छेद की आज्ञा दे दी जाती है? एक वर्ष। इद्दत की सुविधा किस विवाह के अंतर्गत उपलब्ध है? मुस्लिम विवाह में। निम्नलिखित में से कानूनों में कौन सा कानून मुस्लिम समाज में तलाक की सुविधा देता है? मुस्लिम विवाह विच्छेद अधिनियम उन्नीस सौ उनतालीस। घरेलू हिंसा अधिनियम की धारा दस के तहत निम्नलिखित में से किसे सेवा प्रदाता के रूप में पंजीकृत नहीं किया जा सकता है? कोई भी महिला को समाज सेवा कर रही हो। नेक्स्ट, तलाक की सुविधा किन समाजों में मिली हुई है? मुस्लिम समाज में। मुस्लिम विवाह विच्छेद अधिनियम किस सन में पारित हुआ था? उन्नीस सौ उनतालीस में। तलाक के प्रमुख अधिकार दिए गए हैं, उपयुक्त में से दोनों को दिए गए हैं। विवाह का कानूनी रूप से रद्द हो जाना क्या कहलाता है? तलाक कहलाता है। भारत में दहेज हेतु कठोर सजा देने का कानून का संशोधन दिया गया था अठारह उन्नीस सौ चौरासी में। न्यायिक पृथक्करण किस धारा के अनुसार न्यायालय से प्राप्त हो सकता है? धारा दस के तहत। मुस्लिम विवाह विच्छेद के प्रकारों में समाहित किया जाता है उपयुक्त में से सभी। विवाह भारतीय विवाह विच्छेद अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ था? अठारह सौ उनहत्तर में। विवाह विच्छेद ही अपवाद स्थितियों में उपचार होना चाहिए, कथन किसका है? के एल दफ्तरी का है। तलाक का प्रमुख कारण क्या है? उपयुक्त में से सभी। तलाक की आवश्यकता होती है उपयुक्त ए एंड बी दो स्त्रियों की दशा उन्नत के लिए, असुखी वैवाहिक जीवन को सुखी बनाने के लिए। नेक्स्ट है, तलाक के विरोध में तर्क दिया जाता है उपयुक्त में से सभी। मेहर किससे संबंधित है? मुस्लिम विवाह से संबंधित है। Marriage and family in India के लेखक कौन है? के एम कपाड़िया हैं। नेक्स्ट, हिंदुओं में तलाक प्रतिपादित होता है हिंदू विवाह अधिनियम एक सौ धारा पंद्रह सौ पचपन द्वारा। मुस्लिम में तलाक निर्धारित होता है मुस्लिम विवाह अधिनियम उन्नीस सौ उनतालीस के द्वारा। मुस्लिम पर्सनल कानून के तहत महत्वपूर्ण केस था शाहबानो केस था।
तलाक को मान्यता में शरीयत अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस के द्वारा दिया जाता है। हिंदू विवाह में की वैवाहिक समस्याओं में एक गंभीर समस्या है दहेज। दहेज को दक्षिण भारत में कहा जाता है स्त्री धन कहा जाता है। दहेज निरोधक अधिनियम कब पारित किया था? उन्नीस सौ इकसठ में। दहेज निरोधक अधिनियम किस वर्ष संशोधन किया गया था? उन्नीस सौ छियासी में। हमारा अगला क्वेश्चन है यूनिट आठ से। तो यूनिट आठ में दिया गया है महिलाओं से संबंधित संवैधानिक प्रावधान। इसमें पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम उन्नीस सौ नब्बे के अनुसार अध्यक्ष का कार्यकाल और सेवा की शर्तें क्या हैं? तीन साल। और भारतीय दंड संहिता की धारा पाँच सौ नौ किससे संबंधित है? छेड़छाड़ करना। मातृ मातृ मातृत्व हित लाभ अधिनियम का पारित किया गया था उन्नीस सौ छिहत्तर में। विवाह कानून अधिनियम का पारित किया था उन्नीस सौ छिहत्तर में। हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम का पारित हुआ था दो हज़ार पाँच में। आर्थिक समानता के लिए समान पारिश्रमिक अधिनियम कब बना? उन्नीस सौ छिहत्तर में। वेश्यावृत्ति निवारण अधिनियम कब बना? उन्नीस सौ छप्पन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि नए समाज का निर्माण ठोस आधार पर करना हो तो स्त्रियों को वास्तविक एवं प्रभावपूर्ण ढंग से पुरुषों के समान अवसर देने होंगे। महिलाओं के संदर्भ में यह विचार किसके हैं? हंस मेहता समिति के हैं। घरेलू हिंसा संरक्षण विधेयक कब पारित हुआ? दो हज़ार पाँच में। भ्रूण परीक्षण पर रोक कब लगी थी? उन्नीस सौ चौरानवे में लगी थी। नेक्स्ट, कामकाजी महिलाओं हेतु प्रसूति सुविधा अधिनियम कब हुआ था? उन्नीस सौ इकसठ में। दहेज देह व्यापार निषेध अधिक खत यानी कि देह व्यापार निषेध अधिक सख्त कब किया गया था? उन्नीस सौ छियासी में। महिला सशक्तिकरण से संबंधित मुद्दे क्या हैं? उपयुक्त में से सभी। किस अधिनियम के तहत महिलाओं को निःशुल्क विविध सेवा प्रदान की गई है? उन्नीस सौ सतासी। विवाह कानून अधिनियम कब बना? उन्नीस सौ छिहत्तर में। महिलाओं पर हिंसा को बढ़ावा देने वाले अभिकरण हैं उपयुक्त में से सभी। नेक्स्ट है, भारत में प्रत्येक सौ पुरुष पर कितनी महिलाएं जन्म लेती हैं? तिरानवे महिलाएं। क्रिमिनल एबार्शन किसे कहते हैं? कन्या भ्रूण हत्या को। ए ऑप्शन यहाँ पर सही है। नेक्स्ट है, प्राकृतिक गर्भपात का कारण क्या है? उपयुक्त में से सभी। कृत्रिम गर्भपात किस प्रकार का अपराध है? फौज फौजदारी। उन्नीसवीं शताब्दी के प्रारंभ में किस क्षेत्र में कन्या शिशु हत्या का मामला प्रकाश में आया था? राजस्थान और पंजाब, ए एंड बी दोनों।
1805 में किस क्षेत्र में सर्वाधिक कन्या शिशु हत्या हुई थी? सौराष्ट्र के जडेजा राजपूतों में। आईपीसी धारा, आईपीसी में धारा 326 ए और 326 बी कब जोड़ी गई थी? 2013 में। संशोधित संशोधित दहेज निरोधक कानून कब बना? उन्नीस सौ चौरासी में बना। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? उन्नीस सौ बानवे में मनाया जाता है। राष्ट्रीय महिला आयोग का गठित उन्नीस सौ चौरानवे में। लोकसभा एवं विधानसभाओं में महिलाओं को कितने प्रतिशत आरक्षण प्राप्त है? तैंतीस प्रतिशत आरक्षण प्राप्त है। एक एकीकृत बाल दिवस सेवा की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ पंचानवे में। इंदिरा महिला योजना का उद्देश्य था उपयुक्त में से सभी। महिलाओं का अश्लील चित्रण निवारण अधिनियम कब बना? उन्नीस सौ छियासी में बना। महिला विवाह निगम की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ छियासी से सत्तासी में। बाल विवाह निरोधक अधिनियम कब बना? उन्नीस सौ उनतीस में। राज्य किसी नागरिक के विरुद्ध लिंग के आधार पर कोई भेदभाव नहीं करेगा, यह प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? अनुच्छेद पंद्रह में। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में पुरुष एवं स्त्री सभी को समान रूप से जीविका के पर्याप्त साधन प्राप्त करने का अधिकार है? जीविका के प्राप्त साधन अनुच्छेद उनतालीस में। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में काम की न्याय संगत दशाओं को सुनिश्चित करने के लिए प्रसूति सहायता के लिए उपलब्ध कराने की व्यवस्था की गई है? अनुच्छेद बयालीस में। नेक्स्ट है, सब भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में कारखानों में यदि बालकों को नियोजन का निषेध किया जाता है तो अनुच्छेद चौबीस क्रम में आता है। निम्न में से राज्य सरकारों द्वारा किए जाने वाले कल्याण क्षेत्रों में कौन सा राज्य अग्रणी है? उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में सरकार द्वारा कल्याण संबंधी प्रयास कब से प्रारंभ किए गए? सन उन्नीस सौ सैंतीस से अड़तीस से प्रारंभ किए गए। उत्तर प्रदेश श्रम कल्याण से कोष अधिनियम कब पारित किया गया था? उन्नीस सौ छप्पन में। महाराष्ट्र में श्रम कल्याण निदेशालय द्वारा किए जाने वाले कल्याण कार्यों को कितने भागों में बांटा गया है? चार भागों में बांटा गया है। The West Bengal welfare fund act कब पारित किया गया था? सन उन्नीस सौ चौहत्तर चौहत्तर में। केंद्रीय समाज कल्याण बोर्ड का गठन कब हुआ था? सन उन्नीस सौ तिरपन में हुआ था। भारत में प्रथम राष्ट्रीय आयोग की स्थापना कब हुई थी? सन उन्नीस सौ छाछठ में। भारत में बंधुआ मजदूरों को पता लगाने के लिए सर्वप्रथम किसने सर्वेक्षण किया था? गांधी शांति प्रतिष्ठान ने किया था। राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना सन उन्नीस सौ बानवे में हुआ था। महिलाओं के कल्याण हेतु महिलाओं का भारतीय संघ कब बना था? उन्नीस सौ सत्रह में बना था।
महिलाओं एवं बच्चों का अनैतिक व्यापार दमन अधिनियम कब पारित किया गया था? उन्नीस सौ छप्पन में। भारत में महिलाओं एवं बच्चों पर व्यापार कर व्यापार के फलने फूलने के निम्नलिखित में से कौन से कारण थे? शिक्षा एवं नैतिकता। सब भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में नारी के क्रय विक्रय पर प्रतिषेध संबंधी प्रावधान किया गया है? अनुच्छेद तेईस में। भारत में वेश्यावृत्ति की रोकथाम के लिए करने वाला पहला कानून क्या था? The Bombay prevention and prosecution act. Next, भारतीय दंड संहिता की धारा के वेश्यावृत्ति आदि प्रयोजनों के लिए किसी अयस्क का विक्रय करना दंडनीय अपराध घोषित है, धारा तीन सौ बहत्तर में। नेक्स्ट, मानव मौलिक अधिकारों में मानव के व्यक्तित्व के गौरव महत्व में तथा पुरुष और स्त्रियों के समान अधिकारों की प्रकट की जाती है। कथन संयुक्त राष्ट्र संघ के चार्टर प्रस्तावना। संयुक्त राष्ट्र संघ का मानव अधिकारों का सार्वभौमिक घोषणा पत्र कब जारी किया गया था? दस दिसंबर उन्नीस सौ अड़तालीस को जारी किया गया था। मानव अधिकारों के सार्वभौमिक घोषणा पत्र में कितनी धाराएँ हैं? तीस धाराएँ हैं। प्रत्येक व्यक्ति को अपनी स्वतंत्रता तथा सुरक्षा का अधिकार है। यह अधिकार किस धारा के अंतर्गत है? धारा तीन के अंतर्गत है। किस विद्वान में मानवाधिकारों के सार्वभौमिक घोषणा पत्रों को संपूर्ण मानव समाज के मैग्ना कार्टा की संज्ञा दी है? श्रीमती रू, रूजवेल्ट ने। पुरुष और महिलाओं के प्रति निष्पक्ष होने की एक प्रक्रिया क्या है? लिंग समानता। वीमेन इन अर्ली बुद्धिज्म किसके द्वारा लिखा गया है? एम तालिन के द्वारा लिखा गया है। लिंग आयामों को अनदेखा करना या संबोधित करने में असफल होना कहलाता है लिंग अंध कहलाता है। सामाजिक संरचना को जो महिलाओं और पुरुषों की शारीरिक, सामाजिक और आर्थिक शक्ति को संस्थागत बनाती है उसे पितृसत्तात्मक कहते हैं। संगठन के भीतर सभी स्तरों पर समान संख्या में पुरुषों और महिलाओं का होना सभी क्षेत्रों में समान प्रतिनिधित्व और भागीदारी सुनिश्चित करना है, लिंग संतुलन कहलाता है। लिंग इतिहासकारों के अनुसार लिंग को एक घटना के रूप में अवधारणाबद्ध नहीं किया जा सकता है, कथन प्राकृतिक है। महिला आंदोलन की पहली लहर मुख्य रूप से किसके लिए खड़ी थी? मत देने के अधिकार के लिए खड़ी थी। मार्क्सवादी इतिहासकारों के अनुसार महिलाओं की अधीनता किसके विकास के साथ विकसित हुई? निजी संपत्ति। किसने टिप्पणी की कोई महिला के रूप में पैदा नहीं होता बल्कि महिला बन जाता है? सिमोन डी बोयर के अनुसार। निम्नलिखित में से कौन गोर्ड गेर्डा लर्नर द्वारा लिखा गया है? पितृसत्ता का निर्माण।
Vindication for the rights of womens किसने लिखी है? मैरी वेलस्टोनक्राफ्ट ने लिखा है। निम्नलिखित में से कौन सी रचना सिमोन डी बोवर द्वारा लिखी गई है? दूसरा सेक्स। लैंगिक संबंधों पर प्र, प्र, प्रसिद्ध कृति फेमिनिन मिस्टिक किसके द्वारा लिखी गई है? बेटी फ्रीडन के द्वारा लिखा गया है। बी ऑप्शन यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नरसंहार शब्द किसने गढ़ा है? राफेल लेमकिन ने गढ़ा है। शरणार्थियों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? देश से बाहर होने का गरीबी का कारण। अनुच्छेद के तहत शिक्षा का अधिकार गारंटी की दी गई है इक्कीस ए के तहत। मौलिक कर्तव्य निहित है भाग चौथे और इक्यावन ए में निहित है। बाल श्रम का मुख्य कारण क्या है? गरीबी। दहेज निषेध अधिनियम के अनुसार दहेज निषेध अधिकारियों की सहायता के लिए राज्य सरकार नियुक्त करेगी, सलाहकार बोर्ड निहा, निहा मतलब बनाएगी। निम्नलिखित में से कौन सा बाल अधिकार उल्लंघन का मामला नहीं है? माता पिता द्वारा बच्चे को स्कूल जाने के लिए मजबूर किया जाना। कार्यस्थल पर महिलाओं के खिलाफ यौन उत्पीड़न को रोकने के और उनकी सुरक्षा के लिए पी ओ एस एच की नीति की आवश्यकता को अनिवार्य करता है। कार्यस्थल पर महिलाओं का यौन उत्पीड़न रोकथाम निषेध और निवारण अधिनियम 2013 के तहत। निम्नलिखित में से दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा मामला आपराधिक कानूनी मामला नहीं है? तलाक का मामला। निम्नलिखित में से कौन सा अधिनियम दहेज प्रथा पर रोक लगाने के लिए बनाया गया है? दहेज निषेध अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ। बाल विवाह निषेध अधिनियम कब लागू हुआ? 2007 में। नेक्स्ट, किस मामले में कार्यस्थल पर महिलाओं का यौन उत्पीड़न अधिनियम दी दिए गए लगभग सभी दिशा निर्देशों को निहित और समाहित करता है? विशाखा। विच हंटिंग एक्ट कब लागू हुआ? 2015 में लागू किया गया। दहेज प्रसिद्ध अधिनियम किस धारा दहेज यानी कि दहेज प्रतिषेध अधिनियम किस धारा में दहेज का अर्थ बताया है? दो धारा दो। आईपीसी धारा तीन सौ चौवन की तीन सौ चौवन डी निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? पीछा करना। भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ छिहत्तर क्या है? बलात्कार के लिए सजा। नेक्स्ट दिया गया है क्वेश्चन हमारा, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का मुख्यालय कहाँ पर है? दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया गया है, मौलिक कर्तव्य निहित है भाग चौथे और अनुच्छेद इक्यावन ए में। रेड क्रॉस की अंतर्राष्ट्रीय समिति के संस्थापक कौन थे? हेनरी ड्यूनेंट थे। भेदभाव की रोकथाम और अल्पसंख्यकों की सुरक्षा पर संयुक्त राष्ट्र उप आयोग की स्थापना मानवाधिकार आयोग ने किया था। पुलिस द्वारा व्यक्तियों की गिरफ्तारी के लिए किस दिशा निर्देश सर्वोच्च द्वारा दिए गए? निम्नलिखित में से किस मामले पर न्याय? Doctor B doctor sorry D K Basu बनाम पश्चिम बंगाल राज्य।
नेक्स्ट, किस संशोधन द्वारा भारतीय संविधान की प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्ष शब्द शामिल किया गया है? बाईसवां। कानूनी सकारात्मक एवं विचारधारा को मानव अधिकारों के केवल नैतिक या न्यायसंगत नहीं मानती, किसके द्वारा प्रतिपादित की गई है? ऑस्टिन के द्वारा। लाइसेज फेयर दर्शन किसकी विरोधी थीसिस है? कल्याणकारी राज्य की। भारत में मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम किस वर्ष बनाया गया? उन्नीस सौ तिरानवे में बनाया गया। मौलिक अधिकारों की निम्नलिखित श्रेणियों में से किस एक में अस्पृश्यता का उन्मूलन शामिल है? समानता का अधिकार। हेनसल दिया है हेलस हाँ सॉरी हेलसिंगी हेलसिंकी घोषणा उन्नीस सौ चौंसठ का संबंध है मानव प्रयोग से है। तीसरी पीढ़ी के मानवाधिकार की अवधारणा किसने प्रस्तुत की है? कारेल बसाक ने किया है। मानव अधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा को अपनाया गया है दस दिसंबर उन्नीस सौ अड़तालीस को अपनाया गया है। नेक्स्ट, नीचे दी गई संविधान की कौन सी अनुसूची मान्यता प्राप्त भाषाओं से संबंधित है? अनुसूची आठ। निम्नलिखित में से कौन सी संयुक्त राष्ट्र एजेंसी नहीं है? डब्ल्यू टी ओ। और दिया है उन्नीस सौ उनचास के तीसरे जिनेवा कन्वेंशन का कौन सा अनुच्छेद युद्धबंदियों को परिभाषित करता है? अनुच्छेद चार। नेक्स्ट दिया गया है क्वेश्चन हमारा, हिंदू सभ्यता में महिलाओं की स्थिति किसके द्वारा लिखी गई है? एम एस अल्टेकर के द्वारा लिखी गई है। Altekar. Gender and politics of history के लेखक जॉन स्कॉट हैं। ग्रीफ शब्द पोट्रियाक का अर्थ है जनजातियां का मुखिया। नेक्स्ट, अल्टेकर के अनुसार महिलाओं की स्थिति में स्पष्ट गिरावट हुई है उत्तर वैदिक काल में। बौद्ध संघ में भिक्षुणियों के रूप में शामिल होने वाली महिलाओं को आमतौर पर नन कहा गया है, भी भिक्खुनिस ने कहा है। एक एक गुलाम लड़की का काम जिसे टिप्पणियों में खेतों में काम के रूप में दर्शाया गया है, दासी भोग। भारत में प्राचीन ग्रंथों में द्रव्य पुरुष शब्द का अर्थ है ट्रांसजेंडर। निम्नलिखित में से कौन सी बुद्ध भिक्षुणियों की लघु कविताओं का संग्रह थेरी गाथा। प्राचीन ग्रंथों में गणिकाओं के साथ अक्सर नाम मिला है गणिका। वह दिया है यह शब्द प्राचीन भारत में दुल्हन की कीमत को दर्शाता है, शुल्का। भारत में बहुप्रति बहु बहुपति प्रथा किस काल आ, काल से अस्तित्व में आई थी? ऋग्वैदिक ऋग्वेद काल से अस्तित्व में थी, यानी आई थी बहुपति प्रथा। निम्न जनजाति में पुरुष और उच्च जाति की स्त्री के बीच विवाह को क्या कहते हैं? अनुलोम कहते हैं। उच्च जाति के पुरुष और निम्न जाति की स्त्री के बीच विवाह को प्रतिलोम कहते हैं। एक प्रथा जिसके तहत एक महिला के एक ही समय में दो या दो से अधिक पति होते हैं उसे बहुपतित्व कहते हैं।
नेक्स्ट, एक प्रथा जिसके तहत एक आदमी एक ही समय में दो या दो से अधिक पत्नियां रखता है उसे बहुविवाह कहते हैं। महिला, वह महिला जो आजीवन किसी देवता या मंदिर की पूजा और सेवा के लिए समर्पित थी कहलाती है देवदासी कहलाती है। राजाओं, सरदारों आदि की उपपत्नियां कहलाती हैं भोग स्त्री कहलाती हैं। प्राचीन साहित्य में विवाह का कौन सा स्वरूप स्थान रखता है? ब्राह्म समाज। पति के अलावा किसी अन्य पुरुष से पुत्र उत्पन्न करने के लिए पत्नी का विधवा की नियुक्ति कहलाती है नियोग। कुल या वर्ग की सीमाओं के भीतर विवाह की प्रथा को क्या कहते हैं? सगोत्र विवाह कहते हैं। समाज सुधारक जिन्होंने इस सती प्रथा उन्मूलन में पहल दी थी, राजा राम मोहन राय ने। सती प्रथा को किस वर्ष कानूनी रूप से समाप्त कर दिया गया था? अठारह सौ उनतीस में। सती प्रथा को समाप्त करने वाला गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड विलियम बेंटिंक था। आपसे नेक्स्ट वीडियो में, आज तक के लिए इतना काफ़ी है आपको, तो वीडियो को जरूर से जरूर देखें। हमारे इस वीडियो में आपको BA 6th semester समाजशास्त्र के सेकेंड पेपर का वीडियो बताया जा रहा है, क्वेश्चन बताया जा रहा है। तो इस वीडियो का पीडीएफ हमारे टेलीग्राम में उपलब्ध है, जाकर देख लीजिए, डाउनलोड कर लीजिएगा। धन्यवाद।